असलाम अलेकों माई योट्योब फैमिली आज मैं फिर आप लोगों के लिए टूडे नियू अपडेट लेकर आई हैं धोबी घाट बकरा मंडी की ये नियू अपडेट है तो आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा इस वाले बकरे का क्या मांग रहे हूँ बीस हजार तो ये कौन सा बकरा है ये देसी बकरा है ये तो ये जोडी में है या सिंगल बीस हजार का है सिंगल बीस हजार का है तो ये कौन सा है तोता परी ना देसी है देसी बकरा है ये तो बीस हजार को जादा नहीं मांग रहे फैनल कितने पर करोगे अठारा पर फैनल करोगे यह दो दात का पक रहा है दिखाना इसके दाथ कान दिखाईए इसके बहवे तो नहीं रहे सिंग तो नहीं कट रहा कितने किलो का है 35 किलो का होगा 35 से 40 या खाली 35 तो ये वजन के हिसाब से बेच रहे हो मतलब ऐसे ही बेच रहे हो अच्छा और ये वाला ब्राउन वाले का क्या रेट है 24 जार इसके 24,000 मांग रहे हो मांगने के रेट है ना ये तो फिर दोगे कितने का फाइनल कितने पर कर रहे हो ये भी 18 पे हो जाएगा तोता परी दोगली नसल है इसकी और 24,000 रुपे मांग रहे हैं 18 पे डन कर देंगे आप एक बार यहाँ पर आईए और आने के बाद आपको पता चलेगा कि बकरो का क्या रेट चल रहा है और ये सबसे सस्ता बादार है यहाँ का दिल्ली का जो अब तक हमने कवर किया है सबसे सस्ता बादार हमें यहाँ धोबी घाट का ही लगा धोबी घाट बकरवंडी अब इस वाले का बताईए इस पे एक हजार छोड़ ले हो ऐसा क्यों इस पे एक हजार क्यों मतलब अठारा मांग रहे हो और सत्रा पे छोड़ रहे हो है यह भी तो तपरी कौन सा है यह राजिस्थान है इसके दात तो दिखाईए चार दात का बग रहे नहीं है आपे बस दिखाना है इसके दात भी दिखाईए एक बर इसके सींग सारी चीज़ दिखादे एक बर थोड़ा से चला कर दिखाईए वोकरे को इसके बीमार वीमार तो नहीं है यह बिल्गुल सही है कोई परेशानी नहीं है इसमें सारे बगरों में ना नहीं फिर भी मालूम करना तो पड़ता है इसका क्या मांग रहे हो नगेए 10500 मांग रहे हो इस बकरे का तो यह देशी बकरा है कौन सा है बरबर हो देशी तो बरबर अलग होता है देशी अलग होता है दोनों मिक्स है यह अच्छा यह दोगला बकरा है और फाइनल कितने पर गरोगे यह आपको आठ पर फाइनल हो जाएगा आप एक बार लिजेगा यह दिल्ली का सबसे सस्ता बाजार है थोड़ा से चला कर दिखाईए इसके दात में तो दिखा दें आप मुझे दो दात का है ठीक है इस बकरे का क्या मांग रहे हो इसकी चोबिस हजार है यह कौन सवाला है राजिस्थानी बच्चे है इसमें क्या खासियत होती है राजिस्थानी बच्चे में खुबसूर्ती के पैसे है आप इसके दात दिखाईए दो दात का बकर है सारी चीज़े थोड़े से चला कर दिखाईए सारी चीज़ पैर में कोई दिक्कत तो नहीं है सही बात है बहुत अच्छा बख रहा है एक बात मैं यहाँ पर और क्लियर करती चलू बहुत से ऐसे फॉर्मेंट आ रहे हैं कि बोका बखरी की वीडियो आप बनाईए तो मैंने लास्ट वीडियो शेयर की है बोका बखरी की वीडियो और एक वीडियो और है जो मैं इंशाल्ला बहुत जल्द आप लोगों के साथ उसका न्यू अपडेट शेयर करूंगी प्रक्मान गेट वाली वीडियो में मैंने बोका बकरे की पूरी डिटेल शेर की है ठीक है विद प्राइस और अगर आप लोगों को और न्यू अपडेट चाहिए तो वो भी मैं आपको देती जाओंगी बोका वीडियो की न्यू अपडेट ये अभी आप धोबई घाट बकर है है कर दो लोगेट बोले में वाल कर दोला में वाल के लेडियो बेट वाल के लगेड बड़ी नहीं है जाओ वो रिद्राईस ऑर नहीं हम अब आपको बोला पड़ेगा इना एंतर जो जो अच्वादि जाओ कर दो आउगा है तो अभादिक कानी पड़ाईटेटीं कि फिर दूऊँए इने दूऊँए इने दूऊँए इसे इसे इतने वहेंगे बता जी आपको बॉला आपको अधिके आपको इक पोला आपको दू इसमें क्या खास बात है जो 25 मांग रहे हूं इसके खासियत बताओ ना 25 इसमें क्या फरक है ऐसा वजन देखने में तो सेम लग रहा है क्योंकि वह लंबा है इससे आप देखो अगर इसकी बात करें तो वह वाले बक्रे की लंबाई जादा है जब लंबाई जादा है तो जाहिर सी बाद है वह गोश्ट बैलेंस हो गया साड़े सोला में छोड़नी रहे तो जाड़े साड़े साड़े सोला में छोड़नी रहे गया कहां तक फाइनल जा रहा है भाई बता दें आप आपको विषण है फाइनल जादा है इस आप लेखा आप लोसे की और उन्हों ने पैसे ज्यादा कम की इनको नहीं पढ़ा तो उन्होंने नहीं दिया लेकिन ऐसा बिलकुल भी नहीं है धोबी घाट बक्रा मंडी पर जगा जगा मंडी लगी हुई है अलग-अलग इस्टॉल टाइप में लगी हुई है और हर जगा आपनों ट्राय कर लीजिएगा पास-पास में हैं ज्यादा दूर नहीं है और आप देख रहे हैं कितने शांदार भक्रे हैं मतलब बक्रों में कोई भी कमी नहीं है हेल्दी भुटरे हैं चो लोग हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करने इस तरह से हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन क्यों इता लाइक यू अपडेट के साथ